अध्याय थ्री ब्रह्म ऋषि वशिष्ठ बहुत शक्तिशाली थे। एक सुबह जब वे आश्रम के उद्यान में बने चबूतरे पर योगाभ्यास कर रहे थे, एक राजा सत्यव्रत वहाँ पहुँचे। सत्यव्रत सूर्यवंश के एक महान और पवित्र राजा थे। उन्हें ये आभास हो गया था कि उनकी मृत्यु निकट थी। उन्होंने अपने जीवन काल में अच्छे कर्म किए थे और इसलिए उन्हें यकीन था कि वे स्वर्ग में जगह पाने के योग्य हैं। उनकी एक अजीब इच्छा थी। वे अपने शरीर के साथ स्वर्ग जाने की कामना करते थे। उन्होंने इसके बारे में सोचा। वे जानते थे कि ब्रह्म ऋषियों के पास जीवन और मृत्यु को नियंत्रित करने के लिए भी शक्ति होती है। उसने वशिष्ठ से मदद मांगने की सोची। समय कम बचा था, इसलिए वे तर्क वहाँ वशिष्ठ ने सत्यव्रत को आश्रम में प्रवेश करते देखा और उनका स्वागत करने के लिए नीचे आए वशिष्ठ ने उनके पवित्र स्वभाव के लिए उनका सम्मान किया। शिष्टाचारपूर्ण अभिवादन के बाद महर्षि ने राजा से पूछा, राजाओं के राजा, इस समय यहाँ आने का क्या कारण है? सत्यव्रत ने कहा, महर्षि, मैं जानता हूँ कि मेरी मृत्यु निकट है। क्या मैं स्वर्ग में स्थान पाने के योग्य हूँ? वशिष्ठ ने कहा, जिन मुझे इसमें कोई संदेह नहीं है, आप जैसा समर्थ और धर्मपरायण राजा स्वर्ग में स्थान पाने के योग्य है। सत्यव्रत ने झिझकते हुए कहा, मैं अपने शरीर के साथ वहाँ जाने की इच्छा रखता हूँ। वशिष्ठ ने कहा, क्या तुम मरना नहीं चाहते हो? सत्यव्रत ने कहा, दोनों तरीकों से मुझे इस दुनिया को छोड़ना होगा। वशिष्ठ ने कहा, हे महान राजा, आपको ज्ञात होगा ये प्रकृति के नियम के विरुद्ध है, ये संभव नहीं है। सत्यव्रत ने कहा, ब्रह्म ऋषि, मेरा मानना है कि आप प्रकृति के नियमों को भी झुका सकते हैं। वशिष्ठ ने अब स्पष्ट रूप से कहा, अगर मैं कर सकता था तो भी मैं ऐसा कुछ नहीं करता, कृपया मुझे क्षमा करें। सत्यव्रत को निराशा हुई, लेकिन उन्होंने ब्रह्म ऋषि को सम्मान दिया और आश्रम से बाहर चले गए। वशिष्ठ के इनकार करने पर सत्यव्रत उसी अनुरोध के साथ वशिष्ठ के सबसे बड़े पुत्र के पास पहुँचे। ये सोचकर कि राजा पिता और पुत्र के बीच दरार पैदा करना चाहता है, वशिष्ठ के पुत्र ने उन्हें शाप देकर अपाहिज बनाकर राज्य से निकाल दिया। राजा जंगलों में भटकने लगे। एक दिन उनकी मुलाकात विश्वामित्र से हो गई। राजा ने उनसे स्वयं को ठीक करने की प्रार्थना की और अपने भौतिक शरीर के साथ स्वर्ग भेजने का आग्रह किया। उन्होंने उन्हें बताया कि ऋषि वशिष्ठ ने उनके अनुरोध को अस्वीकार कर दिया था और उनके बेटे ने उन्हें शाप दिया था। विश्वामित्र वशिष्ठ से इतनी नफरत करते थे कि केवल यह साबित करने के लिए कि वे वशिष्ठ से श्रेष्ठ थे, उन्होंने राजा को सशरीर स्वर्ग भेजना स्वीकार कर लिया। विश्वामित्र ने कुछ विशेष यज्ञ और संस्कार किए। उन्होंने एक ब्रह्मर्षि की अपनी शक्तियों को लागू किया और राजा को स्वर्ग की ओर भेजा।
किंतु स्वर्ग के देवताओं ने आपत्ति की और उसे स्वर्ग में प्रवेश नहीं करने दिया। वह अंतरिक्ष में लटका रहा। विश्वामित्र अपना कदम वापस नहीं लेना चाहते थे। बजाय उसने सत्यव्रत के लिए वहीं एक अलग स्वर्ग बना दिया। बाद में उनके परिवार को भी भेज दिया गया। राजा को वहाँ उल्टा रहना पड़ा। राजा सत्यव्रत त्रिशंकु के नाम से प्रसिद्ध हुए। अथ कालांतर में त्रिशंकु का स्वर्ग सुलोकरह बन गया।